हाय एवरीवन, सो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं मॉर्निंग स्टार की। तो मॉर्निंग स्टार के इंटरव्यू क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर बात करें मॉर्निंग स्टार की, जो आपका MDP Associate जॉब रोल है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं इस वीडियो में, एंड इंटरव्यू क्वेश्चंस को लेकर हम बात करते हैं। सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि फर्स्ट इंटरव्यू क्वेश्चन क्या रहता है आपका। तो इंट्रोडक्शन आपसे जरूर पूछा जाता है। सो आपको क्या करना है, अपना एक अच्छा इंट्रोडक्शन प्रिपेयर करना है। इस इंट्रोडक्शन में आप अपने बारे में थोड़ी बहुत चीज़ें बता सकते हैं, जैसे एक दो लाइन्स अपने बारे में कि आप कहाँ से ग्रेजुएशन कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, आपका नाम क्या है, आपका बैकग्राउंड क्या है। और उसके बाद आप इंक्लूड कर सकते हैं अपने इंटरेस्ट को, आपने जो भी काम किया है अपने अकेडमिक्स में, जो भी प्रोजेक्ट्स किए हैं, जिस भी फील्ड में आप इंटरेस्टेड रहे हैं, तो उसके बारे में यहाँ पर बात करेंगे। फैमिली बैकग्राउंड वगैरह बताने की कोई जरूरत नहीं है, केवल इस पूरे इंट्रोडक्शन को टेक्निकल साइड पे ले जाइए। जिस, जिस, जिस भी आप पे चीज़ों ने काम किया है, जो भी आपकी चीज़ें रेज्यूमे में मेंशन है, उस, उसके बारे में आप डिस्कस कर सकते हैं। सपोज अगर आपके पास कुछ अच्छे प्रोजेक्ट्स का सर्टिफिकेशन है, so do talk about them in the introduction as well. Okay, so इससे क्या होगा बेसिकली कि जो आपका इंटरव्यू की डायरेक्शन है आप उस डायरेक्शन पे ले जाओगे। सपोज यहाँ पर मैं एग्जांपल लेता हूँ कि, अ, आपने कुछ डेटा एनालिटिक्स का कोई कोर्स किया हुआ है, फॉर एन एग्जांपल। अब अगर आप उस पर, अ, जोर डालते हैं अपने इंट्रोडक्शन में, suppose you are saying that कि I am good at data analytics and I have done certification in data analytics. Okay, so अब क्या होगा कि हो सकता है कि नेक्स्ट क्वेश्चन इंटरव्यूअर उसी डायरेक्शन में लेके जाए, ठीक है। तो ये एक एडवांटेज मिल जाता है कि जो भी फील्ड आपकी मजबूत है आप उसको इंट्रोडक्शन में ही एक बार इंट्रोड्यूस करा दो। Talking about second point, so that is your CV. So what is your CV? तो आपने जो भी अपने सीवी में मेंशन किया है, जो भी रेज्यूमे में मेंशन किया, उसको एक बार आपको थ्रू आउट स्टडी करके जाना है। लाइक जो भी इंटरेस्ट, प्रोजेक्ट्स, हॉबीज, जो भी वर्क एक्सपीरियंस आपने मेंशन किया हुआ है, वो सारा ए टू जेड, अ, एक बार आपको गो थ्रू होना चाहिए। सपोज आपने स्किल्स में कोई चीज़ें लिखी हैं तो उनके बारे में आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए, कोई प्रोजेक्ट्स किए हैं तो उसके बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। तीसरा, यहाँ पर अगर आप हो सके तो बेसिक फाइनेंस अगर आप पढ़ के जा पाओ तो आप पढ़ सकते हो, ठीक है। बिल्कुल बेसिक फाइनेंस के कॉन्सेप्ट्स आप पढ़ सकते हो कि बेसिक फाइनेंस, अ, 50 क्वेश्चंस ऐसा कुछ डाल के आप, अ, सर्च कर सकते हो। तो 20 से 30-50 क्वेश्चन अगर पढ़ पाओ बेसिक फाइनेंस के, तो आपके लिए वो एक एडेड एडवांटेज यहाँ पर रहने वाला है। चौथे पॉइंट के बारे में बात करते हैं। चौथा point is all the behaviour question. So what is behaviour question? जो कि आपके सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, सो वो आप पढ़ सकते हो। तो situation based question like tight deadlines हैं, उसको आप हैंडल कैसे करोगे, या कोई टीममेट वर्क नहीं कर रहा है तो उसको हैंडल कैसे करोगे। तो ये वाले क्वेश्चंस के लिए एक लिंक डाल दूंगा मैं यहाँ पर पिन कमेंट में। सो उसमें सारे क्वेश्चन दिए होंगे, अराउंड 30-40 क्वेश्चन दिए होंगे बिहेवियर एचआर क्वेश्चंस। सो वो आप पढ़ के जा सकते हो जनरल, ठीक है। सो इसके बाद एक और चीज जो आपको ध्यान रखनी है, that is, uh, जहां भी आपका इंटरव्यूअर जिस डायरेक्शन में ले जा रहा है इंटरव्यू को, वहां से आपसे कुछ सिचुएशनल क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अब what is situational question? So situational question is like, uh, suppose हमारे कल एक क्लाइंट की किसी, uh, प्रोडक्शन की डिलीवरी है, अब उस पे आप काम कर रहे हो एंड ऐसा ऐसा कुछ इशू हो जाता है, so how would you tackle that situation. तो आपको कुछ नहीं करना, बस उस सिचुएशन को आप क्वेश्चन को ढंग से समझ लो और समझने के बाद बस 2-3 काउंटर पॉइंट्स आप दे दीजिए वहां पे, like I will try to handle the situation like that, okay, and I will try to keep all the documents before presenting. इस टाइप से मतलब दो तीन पॉइंट्स आप कुछ भी पहले से याद करके चले जाओ कि वो कुछ भी पूछे सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन में, हमें ये दो तीन अच्छे पॉइंट्स बोल रहे हैं बस। तो ये अगर आपने इतना प्रिपेयर कर लिया तो आपका काम मेजरली हो जाएगा, ठीक है। टेक्निकल साइड से वो लोग ज़्यादा कुछ नहीं पूछेंगे, मेजरली जो मैंने आपको बताया है चीज़ें इन्हीं से रिलेटेड आएंगी, ठीक है। सो I hope आपको समझ में आया होगा किस टाइप के इंटरव्यू क्वेश्चंस इसमें पूछे जा सकते हैं। ज़्यादा फोकस आप बिहेवियर इंटरव्यूज पे रखना, बिहेवियर वाले क्वेश्चंस पे आप ज़्यादा फोकस रखना, because यही क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। Okay, so I will putting out the link in the description for behaviour question. Thank you so much for watching.